Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, safe riding के लिए बहुत ज़रूरी है कि आपके बाइक या Scooter का जो brakes है वो सही से काम करे, ब्रेकिंग एफिशिएंसी बेहतर हो, साथ ही जो brake का रिस्पॉन्स टाइम है वो जितना ज़्यादा कम हो उतना ज़्यादा बेहतर होता है। तो आज के इस वीडियो का सवाल यही है कि जो disc brake rotor plate है इसे कब चेंज करना चाहिए। इसी को लेकर बहुत से लोगों में कंफ्यूजन होता है, क्योंकि ये एक ऐसा पार्ट होता है जिसे एज पर किलोमीटर चेंज करने का नौबत नहीं आता है। गाड़ियों के बहुत सारे ऐसे पार्ट्स होते हैं जिन्हें पाँच हज़ार किलोमीटर, दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार किलोमीटर के बाद चेंज कर देना पड़ता है, लेकिन disc brake rotor plate को किलोमीटर के हिसाब से चेंज नहीं करना चाहिए, एज पर कंडीशन चेंज करना चाहिए। क्या वो जो सेफ ब्रेकिंग का जो मार्जिन है, जो बैरियर है, अगर उससे वो बाहर चला गया तो उसे चेंज कर देना चाहिए। और इसी के बारे में आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं। साथ ही disc brake rotor plate में होल्स क्यों दिए जाते हैं ये भी मैं आपको आगे बताने वाला हूं। वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले। अब फिर देखो, सिंपल सी बात यह है कि जिस तरह से हर एक राइडर का जो राइडिंग टेक्निक है वो अलग-अलग होता है, उसी तरह से हर एक राइडर का जो ब्रेकिंग टेक्निक है वो भी अलग-अलग होता है। कुछ राइडर बेवजह बहुत ज़्यादा हार्ड ब्रेकिंग करते हैं, बहुत सारे राइडर जेंटल ब्रेकिंग करते हैं। कई बार सिचुएशन के हिसाब से भी हमें इमरजेंसी brake हार्ड ब्रेकिंग करना पड़ता है। कई बार जब हम लोग सिटी राइडिंग करते हैं, भीड़ भाड़ वाले इलाके में अपने बाइक या Scooter को चलाते हैं, तो हमें बार बार brakes को अप्लाई करना पड़ता है। बहुत से लोग बेवकूफ़ी ये करते हैं कि वो अपने जो disc brake rotor plate है उसमें जो ब्रेक शू को यूज़ किया गया, उस ब्रेक शू जब तक वो ब्रेक शू पूरी तरह से घिस नहीं जाता तब तक यूज़ करते रहते हैं और उससे भी disc brake rotor plate को नुकसान होता है। लेकिन देखिए, वजह कोई भी हो, disc brake rotor plate को एज पर थिकनेस, उसका जो थिकनेस कैसा है, उसकी जो मोटाई है वो कैसी है, उसके अकॉर्डिंग चेंज कर देना चाहिए। और आप सवाल यहाँ पे आएगा कि आपको कैसे मालूम चलेगा कि आपके बाइक या Scooter का as per company, as per size, as per diameter कब या कितने थिकनेस में चेंज करना चाहिए। तो ये साफ साफ जो disc brake rotor plate है वहीं पे लिखा हुआ होता है। कुछ में आप देखोगे तो लिखा हुआ रहता है 4.5 मिलीमीटर मिनिमम थिकनेस, कुछ में लिखा होता है 4 मिलीमीटर, इसी तरह से कुछ में लिखा होता है 3.5 मिलीमीटर। और अगर आपके disc brake rotor plate में नहीं लिखा हुआ या मिट चुका है तो फिर आप जो ऑनर्स मैनुअल है वहां पे भी देख सकते हो कि मिनिमम थिकनेस कितना होना चाहिए। अब सवाल है कि थिकनेस को आप कैसे चेक कर सकते हो, तो इसके लिए आप जो डिजिटल Vernier Caliper है उसका यूज कर सकते हो। अगर आपके पास नहीं है तो उसका बाइंग लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप ऑर्डर कर सकते हो। और चूंकि disc brake rotor plate braking में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस देता है, तो अगर जो थिकनेस है वो मिनिमम से मान लो 3.5 mm है उससे कम है या 4.5 mm उससे कम है और आप उसे लगातार यूज करते रहते हो, तो देखो नॉर्मल ब्रेकिंग में तो बहुत ज्यादा फर्क शायद आपको महसूस नहीं होगा, लेकिन कभी आप अगर इमरजेंसी ब्रेकिंग करो, हार्ड ब्रेकिंग करो, हाई स्पीड में ब्रेकिंग करो, तो अगर जो थिकनेस है वो बहुत ज़्यादा कम होगा, जो प्लेट है, जो रोटर प्लेट है वो बहुत ज़्यादा पतला हो चुका होगा, तो उससे जो brake है वहां पे बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है और स्किडिंग का चांस और सही से brake नहीं लगने का चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आपकी बाइक चाहे नई हो चाहे पुरानी, और खास करके अगर 30, 40 या 50 हज़ार किलोमीटर से ज़्यादा चल चुकी हो तो एक बार आप खुद से या फिर जो हमारे लोकल गैराज है या सर्विस सेंटर है वहाँ पे जाके जो थिकनेस है उसे ज़रूर से चेक करा ले और अगर इन केस बहुत ज़्यादा घिसा हुआ है तो आप उसे ज़रूर से चेंज कर ले। इसके बारे में बहुत से लोगों को आइडिया नहीं होता है। क्या आपको इसके बारे में पहले से पता था कि नहीं पता था, ये आप इस वीडियो में कॉमेंट करके जरूर बताएं। अब आते हैं सेकंड सवाल के ऊपर में। Disc brake rotor plate में आपने होल्स देखा होगा, वहां पे छेद होते हैं, चाहे सर्कुलर हो, स्क्वायर हो, अलग अलग डिजाइन के शेप के होते हैं, लेकिन वहां पे होल्स वगैरह को जरूर ही दिया जाता है। अब सवाल है कि इन्हें क्यों दिया जाता है, तो देखो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब हम लोग लगातार ब्रेकिंग करते रहते हैं उससे जो Disc Brake Rotor Plate है वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, वो हीटेड हो जाता है। इसलिए बहुत ज़रूरी होता है कि brake सही से काम करे और जो brake पैड है वो बहुत ज़्यादा नहीं घिसते। इसलिए ये ज़रूरी होता है कि जो Disc Brake Rotor Plate है उसमें जो हीट है उस हीट को हम लोग जितना जल्दी डिसिपेट कर दे, जो Disc Brake Rotor Plate है उसे जितना जल्दी ठंडा कर दे वो बेहतर होता है। और यहीं पे ये जो होल्स है वो काम में आते हैं। इन होल्स की वजह से क्या होता है कि हीट का डिसिपेशन बहुत अच्छी तरह से होता है और इन होल्स की वजह से जब एयर वहां से पास होता है तो वो जो Disc Brake Rotor Plate है वो बहुत जल्दी उसे कूल करता, ठंडा करता और बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होने देता है। साथ ही इन होल से ये भी फायदा हो जाता है कि जो हमारे brake पैड है उनका जो Disc Brake Rotor Plate है उनके साथ जो ग्रिप है वो भी बेहतर हो जाता है, इसलिए भी इन Disc Brake Rotor Plate में इन होल्स को दिया जाता है। तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.